खाक ही खाक थी खाक भी क्या कुछ नहीं था मैं जब आया तो मेरे जज़बे के सिवा कुछ नहीं था इन दो लाइनों में ही सारी कहानी है जी हाँ ये कहानी है उस लड़की की जिसने हमें भारती होने पर गर्व महसूस करवाया ये कहानी है उस लड़की की जिसने हमें लड़की होने पर गर्व महसूस करवाया ये हर उस लड़की की कहानी है जो सपने देखना जानती है जो उड़ना जानती है, जो खुछ से लड़ना जानती है, जो स्वाबिमान से जीना चाती है ये कहानी हैं बत्तमीज ख्वाबों की, ये कहानी हैं लवलीना की आपके ख्वाब अगर बत्तमीज हैं और आपको सोने नहीं देते तो आप बहते पानी में भी इतियास लिख सकते हो लवलीना की कहानी जीती जाती संगर्श की कहानी है जिसके पैदा होने पे माबब को ताने सुनने पड़ते थे गाओं वाले दया भरी नजरों से देखा करते थे आज उस बेटी ने पूरे देश का नाम रोशंग कर दिया है भारत की महिला मुक्के बास लवलीना ने टोकियो ओलंपिक में इतियास रज़ दिया है टोक्यो ओलम्पिक में लवलीना के मुक्के ने भारत का स्वाविमान बढ़ाया है उन्होंने ब्रॉंज मैडल अपने नाम करा है लेकिन क्या आपको पता है ओलम्पिक मैडल जितने वारी लवलीना का सफ़र इतना असान नहीं था उनका फैमिली बैक्राउंड ऐसा था कि बॉक्सिंग के लिए हमेशा कुछ न कोच चुनोतिया खड़ी रही लवलीना के पिता असान के एक चाय बगान में मजदूरी करते थे उनकी मा ने मुर्गी पालन कर परिवार की परवरिश की वही लवलीना खेतों में पसीना बहाती थी यानि एक और मुक्यबाजी में चुनोती तो दूसरी और खेतों का कटिंग परिश्रम लवलीना की दो और बेहने हैं जिस पर गाउवाले अक्सर उसके माता पेता को ताने देते थे गाउवाले कहते थे आपने कुछ पाप किया होगा तब ही भगवान ने आपको तीन लड़कियां दी ये सब सुनके लवलीना बहुत गुसे में आ जाती थी तब ही उसकी माँ उसे कहती थी बेटा अगर इन सब को गलत साबित करना है तो कुछ बनके दिखा आज लवलीना पर उसके माबब को ही नहीं पूरे देश को गर्व है ओलम्पिक विजेता लवलीना ओलम्पिक में असाम की तरफ से जाने वाली पहली महीला खिलाड़े भी हैं लवलीना हर काम खुद से करती है चाए बिखु के त्योहर पर फूलों को पिरोना ही क्यों ना हो या फिर उनका प्रकृती प्रेम लवलीना हमेशा आगे रहती है ओलम्पिक में अपना जलवा दिखाने वाली लवलीना परधान मंतरी मोदी जी के मिशन में हर समय उनके साथ खड़ी रही पियम मोदी ने जब करोना के अंदकार के खिलाब दिये जलाने का हवान किया तो लवलीना ने दिये जलाए लवलीना अंतराश्त्री योग दिवस पर योग के लिए अपने समर्पन भाव दिखाने से भी नी चुकती असाम के एक छोटे से गाउं से आई लवलीना के कहानी आज करोडो युवाओं के लिए प्रेणना है रन स्वाबी मान का लड़ने को मैं एक अकेले काफी हूँ एक हिम्मत है तलवार मेरी दो बाजू है लशकर मेरी तूटी हुई शम्शीरों से आज तुम्हें शर्म आ जाती है कल आखे दुआ हो जाएंगी जब देखोगे जोहर मेरा दोस्तों यह वीडियो आपको अगर पसंद आई तो कमेंट जरूर करना और ऐसी और अमेजिंग वीडियो के लिए लाइक, शेर, सब्सक्राइब जरूर करना